हेलो बच्चों, यहाँ पर हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस और ये क्वेश्चंस कुछ इस तरीके से कि x का पावर जो है वो nine to the power one by three है, three to the power one by three plus one. तो वी हैव टू कैलकुलेट, हम लोग को बताना है कि x plus two by x whole power twelve इसका वैल्यू क्या होगा। तो अगर आप x का expression देखें तो ये कुछ ऐसा है, थ्री का power two by three, then three का power one by three and then plus one. तो यहाँ पर हम ऐसे लिख सकते हैं थ्री का power one by three then power two, और इसको लिख सकते हैं थ्री का power as it is one by three plus one. अगर थ्री का पावर वन बाई थ्री को मैं ए मान लूँ तो यहाँ पर हो जाएगा a square plus a plus one, जहाँ पर मैंने ए को कुछ देर के लिए three to the power one by three लिख रहा हूँ। नाउ अगर मैं इसको ए माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दूँ ऊपर और नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को, तो ये तो एज इट इज़ ही रह जाएगा ओरिजिनल टर्म की तरह, लेकिन ऊपर में एक वैल्यू आ जाएगा a cube minus one by a minus one. अच्छा, ए क्यूब का वैल्यू कितना होगा? अगर ए का value three to the power one by three है तो ए क्यूब का वैल्यू आपके पास फिर थ्री है, तो यहाँ पर थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा two, two by a minus one. ये किसका वैल्यू है? एक्स का। अब मैं इसको रेसिप्रोकल करके लिखता हूँ कि एक्स बाई टू पहले लिखता हूँ one by a minus one. Now next is two by x, तो इसका वैल्यू हो जाएगा ए माइनस वन। अब मैं माइनस वन को लेफ्ट में लेके आ रहा हूँ तो one plus two by x, इसका वैल्यू कुछ आएगा ए माइनस वन, ओके ना। तो नाउ नेक्स्ट इज इसका अगर एलसीएम कर दिया जाए तो x plus two by x और इसका वैल्यू जब टू होगा, अच्छा यहाँ से मैंने माइनस वन को लेफ्ट में सेंड कर दिया था, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही टर्म बचा हुआ है, वो है ए, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आप लिखते हैं x plus two by x तो इसका वैल्यू आ जाता है a. Now we have to calculate what x plus two by x whole power twelve. तो अगर दोनों जगह पावर ट्वेल्व लेते हैं तो यहाँ पर भी पावर ट्वेल्व लेना होगा, लेकिन a का वैल्यू कितना है थ्री का पावर वन बाई थ्री और इसका पावर है ट्वेल्व, तो थ्री से कैंसिलेशन करने से फोर, तो यहाँ से पता चला थ्री का पावर फोर और जो होता है एटी वन। तो नाउ इस expression का आंसर क्या आ गया? इस expression का answer we can see that it is nothing but eighty one. तो hope all of you understand this concept. Bye, have a nice day.